बच्चों, आज हम पढ़ेंगे एक सुंदर सी कविता जिसका शीर्षक है दीवानों की हस्ती। यह कविता बहुत ही प्रेरणादायक कविता है जो बताती है कि हमें अपने अंदर ऐसे गुणों को विकसित करना है जिसके बाद हमारे जीवन में कोई दुख ना आए। तो आइए इस कविता को पढ़ते हैं और जानते हैं कि वे कौन से गुण हैं जिन्हें विकसित कर हमारे जीवन में कोई दुख न हो रहेगा, कोई परेशानी न रहेगी। इस कविता के रचयिता हैं श्री भगवती चरण वर्मा जी। इस कविता में वे अपने मन के भावों को व्यक्त कर रहे हैं। तो आइए कविता को समझते हैं।
चलो।
हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। कवि कहता है, बच्चों आपने अपने जीवन में तो देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जहाँ भी जाते हैं, जहाँ भी जाते हैं उस माहौल को खुशनुमा कर देते हैं, सब लोग उन्हें प्यार भी करते हैं। ऐसे ही लोग दीवाने कहलाते हैं। तो अब इन दीवानों की हस्ती क्या, हम दीवानों की क्या हस्ती, अब इन दीवानों की क्या हस्ती, अर्थात उनका व्यवहार चरित्र कैसा है। कवि बताते हैं जो दीवाने हैं उनकी तो बात ही क्या करनी, क्या हस्ती, वो तो मस्त मौला होते हुए आज वहाँ कल आज यहाँ तो कल वहाँ चल देते हैं। यानी उनका उनके उनका कोई एक जगह ठिकाना नहीं होता। मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। मस्ती का आलम, जहाँ भी वो जाते हैं उनके साथ एक मस्ती वाला आलम चलता रहता है। वे अपनी मस्ती में जहाँ भी जाते हैं चारों ओर धूल रूपी खुशियाँ बिखेरते हुए जाते हैं। जैसे को, कोई हवा चलती है, कोई आंधी आती है तो चारों तरफ धूल उड़ाती है। ऐसे ही ये दीवाने जहाँ भी जाते हैं अपने खुशनुमा व्यवहार से, अपने मस्ती भरे आलम से जहाँ भी जाते हैं चारों ओर धूल अर्थात खुशियाँ बिखेरते हुए जाते हैं। आए बनकर उल्लास अभी, आंसू बनकर बह चले अभी, सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। कवि कहते हैं कि हम जहाँ भी जिन लोगों के बीच भी जाते हैं वहाँ खुशियाँ फैला देते हैं, उल्लास अर्थात वहाँ खुशी का माहौल पैदा कर देते हैं।
आज उनके जीवन में खुशी बनकर आए हैं, आंसू बनकर बह चले अभी। हम जिनके जीवन में भी खुशी बनकर आए हैं, जब वहां से जाने लगते हैं, उनकी आंखों में जुदाई के आंसू बहने लगते हैं। सब कहते ही रह गए, अरे तुम कैसे आए, कहाँ चले। जिनके जीवन से वे जाने लगते हैं, वे कहते हैं, अरे अभी तो तुम आए हो और अभी जाने को कह रहे हो। यानी उन्होंने लोगों के जीवन से सारे दुखों को हटा दिया है। वे बहुत खुश हैं कि वे नहीं चाहते कि ऐसे मस्त मौला मौजी लोग उन्हें छोड़कर जाएं। तो कवि के ये भी, कवि ये का ये गुण है जो वह हमें बताना चाहता है कि हमें अपने अंदर ऐसे गुणों को विकसित करना है, अपने स्वभाव को ऐसा बनाना है कि हमा कि हमारे साथ लोग खुशी से रहें और हम हमारे जाने के बाद लोग हमें याद रखें। क्लियर? आगे देखो बच्चों, किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले, जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। यहाँ कवि कहता है, किस ओर चले यह मत पूछो। ऐसा जो मस्त मौला लोग होते हैं, जो ये दीवाने होते हैं, वे कहते हैं हमसे मत पूछो कि हम कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि हमारा तो कोई ठिकाना नहीं है। चलना है बस इसलिए चलें, और हम चल रहे हैं क्योंकि हमें चलना ही है। यही जीवन की सत्यता है, यही जीवन का नियम है। एक जगह पर रुकना अच्छा नहीं है। जैसे एक जगह पर रुका हुआ पानी बदबू फैलाता है, उसमें मक्खी मच्छर हो जाते हैं, वह पानी प्रयोग करने योग्य नहीं होता। ऐसे ही हमारा जीवन भी चलायमान है, इसी तरह हमें कभी भी रुकना नहीं चाहिए। स्टॉप कर। यही प्रकृति का नियम है। जीवन ये भी एक गुण है जो कवि कहता है, हमें भी अपने जीवन के समय के साथ आगे बढ़ते जाना है, कभी भी रुकना नहीं है। जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। कवि कहता है, संसार में लोगों की जो चीज़ें अच्छी लगती हैं, जग से उसका कुछ लिए चले। लोगों का जो व्यवहार हमें अच्छा लगता है, उनके जो गुण हमें अच्छे लगते हैं, हमें उन्हें अपना।